हेलो फ्रेंज स्वागते आप सभी का हमारी यूटूब चैनल टेश्टी फूड विद्रिया में तो दोस्तो चाइनीज खाना तो सभी को बहुत पसंद होता है तो ऐसी ही रेसीपी लेकर आई हूं मैं आज हम बनाने बाले हैं बेच चाउमीन की रेसीपी बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसे घर पर बना कर तयार करेंगे जो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है तो दोस्तो आप मेरी रेसीपी को एंट तक जरूर देखना तो चलिए सुरू करते हैं यहाँ पर मैंने एक बड़े बरतन में डेड़ से दो लीटर पानी को वाइल होने के लिए रखा है उसमें डाला है एक चमस नमक और एक चमस ओयल कोई भी कोकिंग ओयल डाल सकते हैं और पानी में अच्छा सा उबालाने देते हैं जब पानी में अच्छा वाइल आने लग जाए तब इसमें हमें डालनी है अपनी noodles मार्केट में easily available होती है तो आप Chinese के नाम से जो noodles आती है वो ले सकते हैं और simple उसे boil होते हुए पानी में इस तरीके से हमें उबालना है बीच बीच में हमें इस तरीके से चलाते रहना है जिससे कि जो भी noodles आपस में चिपके हुए हैं वो तो शाटा-ाट मिनिट के बाद मैं इसे चेक कर रही हूं अच्छे से कोक हो गई हैं और हमें इसे ओवरकुक नहीं करना है तुरंत गैस बंद कर देंगे और इसे दो मिनिट ठंडा होने के बाद इसमें फ्रिज से निकाला हुआ ठंडा पानी डालेंगे अच्छे से जिसे कि प्रोसेजर है वो बंद हो जाए अब एक जड़ी की सायता से हमें सारी नूडल्स को किसी छलनी में यानि की जो पानी स्टेनर होता है उसमें निकाल लेना है जिससे की इसका जो भी एक्ष्ट्रा पानी है वो निकल जाए तो मैंने सारी नूडल्स एक जड़ी की सायता से छलन मिर्च और 200 ग्राम मैंने पत्ता गोवी को लंबी लंबी स्लाइसों में कट कर लिया है तो सबसे पहले हम ऑईल में डालेंगे प्याज को हल्का सा रोष्ट करेंगे हाई फ्लेम पर एक मिनिट के लिए हमें कलर नहीं चेंज करना है बस हल्का सा रोष्ट करने के बाद इसमें एड़ कर देंगे सिमला मिर्च और इसको भी एक मिनिट ऐसे ही मिक्स करेंगे और फिर सबसे लास्ट में हम डाल देंगे अपनी पत्ता गोवी सारी सबजीयों को हमें अच्छे से हाई फ्लेम पर दो तीन मिनिट कुक करना है ओवर कुक बिल्कुल नहीं करेंगे हल्का सा इ देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है तो देखिए मसाले भी हमने मिक्स कर लिये हैं बहुत आछी तरीके से हमारी सबजीयां सौफ्ट हो गई है और इतना ही हमें इनको पकाना है अब हम इसमें अपने नूडल्स एड़ कर देंगे जो हमने ठंडी होने के लिए छोड दी नूडल तो यहां पर मैंने 3 बड़े चमिश विनेगर बिनेगर लिया है यह है डार्क सोया so Twitter यह दोनों ही मार्केट में इजी मिल जाती है तो यहाँ पर मैं 2-3 चमच सोया सोस का यूज कर रही हूँ और आप इसको भी अपनी क्वांटिटी के साब से यूज करें एक चमच भर कर डाला है मैंने टमेटो केचप इसका बहुत ही अच्छा फिलेवर आता है और एक चमच ही मैंने डाली है यहाँ पर ग्रीन चटनी यानि कि केवल हरी मिल्ची और ये धनिये से बनी हुई है तो इन सारी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स करना है नूडल्स के साथ तो किसी फॉक की सायता से और किसी पल्टे की सायता से इस तरीके से दोनों साइड से आप पकड़ती हुए इसे अच्छी तरीके से नीचे तक मिक्स करेंगे सारे मसाले और नूडल्स में जो हमने फिलेवर दिये हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से अंदर तक जाने चाहिए तो देखिए दो तिन मिनिट में अच्छी से सारी नूडल्स को मैंने मिक्स कर लिया है और बहुत ही टेश्टी सी ये नूडल्स हमारी बनकर तयार हुई है तो देखिए, अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ नूडल्स मसाला, ये एक पकेट में ने नूडल्स मसाला लिया है, पांच रूपे का पकेट आजाता है, तो आप चाहें तो इसे डालें, अगर नहीं चाहें तो इसकिप कर सकते हैं, तो देखिए, अभी इस मसाले क वो भी हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इससे क्या इसका फ्लिपर और भी अच्छा इन्हेंस हो जाता है बहुत ही टेश्टी हमारी ये नूडल्स बनकर रैडि हो गई हैं नूडल्स को हम सर्व कर लेते हैं दूसरी प्लेट में तो दोस्तों कैसे लगी आपको मेरी ये वीडियो अपने कमेंट में जरूर बताईएगा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद